प्रेंड्स नमस्कार कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ कच्छ गुजरात की एक फेमस डिश साटा और एकदम पारंपर इक तरीके से मैंने ये साटा बनाया है तो फ्रेंड्स आप मेरी बनाई है जो की बहुत ही टेस्टी बहुत अच्छी लगेगी फ्लेवर आप इसमें जो चाहे वह फ्लेवर आप इसमें डाल सकते हैं किस तरह से एकदम अंदर तक सिका हुआ और क्रिस्पी हमारा ये साटा बन करके और तैयार होगा फ्रेंड्स अगर आप मेरे टिप्स ध् čयिaktво एक टेबली स्पूंन सूजी ले लियें ये वैली एक टेबलिस्पून भर के अच्छे से फुल हमने करे लिक और चार टेबल स्पूंन हमने ये दही ली आए थोड़ा सा हम इसमें दो चममझ द्धी डालेंगे और दही और सूजी को अच्छे से मिक्स कर देंगे दही और सूजी को मिक्स करके ढखके हम 15 मिनिट के लिए साइड में रख देंगे एक बतन ले लेंगे परात उसमें हमने यहां सवा कप मैदा लिये यह एक कप भरके और यह एक चौथाई कप 500 ml वाला हमारा मेजरिंग कप हैं साथ एमेल का हमारा सवा कप एक चौथाई कप है इस तरह से हमने सवा कप मैदा ले लिए सबसे पहले हम इस मैदा को छान लेंगे एक चोथाई चोटी चमच बेकिंग पाउडर डालेंगे बेकिंग पाउडर को मैदा में अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो टेबलिस्पून हमने यहां गी लिया है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा यह गी डालेंगे और मैदा में मोयन अच्छे से मिक्स करेंगे मैदा में हमने मोयन उच्छे से मिक्स कर दिया है हुए यह देखिए पूरी मैदा के लड्टू से बंदनें लगे हैं अब हम इसे 10 मिंट के लिए डखके रख देंगे तान 14 मिनिट हो गई नों इस और अगा ज़से हमें दली कि मोयन डाल कर के अगल हो यह देखि़ें हमारा आटा तयार के ढ़ा है अब हम भी सूजी चेक करेंगे और यह देखिए जो हमने सूजी दही में भीगो कर रखी है अब हम यह सूजी इस मैदा में मिक्स करेंगे आप चाहें तो friends ये dough दूद से भी तैयार कर सकते हैं सूजी को आप दूद में विगो के रख दीजिए और दूद से ही आप दो तैयार कर लीजिए या आप सिर्फ दही से भी कर सकते हैं जैसे कि मैं दही से ये dough तैयार करूंगी जो हमने चार टेबल स्पून दही रखा है वो थोड़ा थोड़ा दही डालते हुए और हम इसका एक डों गुंदेंगे डों हमें बहुत सक्त गुंदना है फ्रेंड्स इसलिए द्यान रखें दही थोड़ा थोड़ा ही डालें कि अगर फ्रेंड्स आपको आदा किलो मैदा का मैदा का साटा वनाना है तो आप आदा किलो मैदा में आधा कप सूजी डालने या आप सिर्फ मैदा का भी साटा बना सकते हैं कि यह देखे फ्रेंड्स हमने एक दम सक्त दो गूंद करके और तैयार कर लिया है और जो हमने चार टेबल स्कुम रही लिया ना फ्रेंड्स एक चोटी चमस दही बच गया है अब हम इसे पंदरा मिनिट के लिए इस तरह से फिर से ढखके रख देंगे और जब तक पंदरा मिनिट हमारा आठा थोड़ा फूल के सेट होता है तब तक हम इसके लिए चाष्णी बनाएंगे कोई भी बरतन ले लेंगे चाय तो भगोनी ले ले इसकी फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है और सवा कप में हम यहां एक कप शक्कर ले रहे हैं यह शक्कर डालेंगे और आध चाष्णी में उबाल आते हुए दो तीन मिनिट हो गई है अब हम थोड़ी सी चाष्णी कटोरी में निकालेंगे और इसे अच्छे से ठंडी करेंगे हमें एक तार एक डेड़ तार की हमें चाष्णी बना लेनी है गैस की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे ताकि धीरे धीरे हम है और हलका सा तार बनने लगाए इसमें लंबा तार नहीं बन रखेंगे तो हमीसे तीन चार मिनिट ओर पका लेंगे लो फ्लेम पे ही वक्तिन मिनिट हो गोई हमें चाष्णी को अबल पे उबालते वे और हम फिर से इसी तरह से थोड़ी कटोरी में निकालेंगे और इसको थोड़ी ठंडा करेंगे और यह देखिए फिर से हम इस तरह से चेक करेंगे इलेन फ्रेंड साप यह तार बन रहा है बस यह हमारी चाशनी बनके तैयार हो गई है यह देखिए यह हमारा तार बन रहा है अगर हम इसे ओर 3-4 मिन पका देंगे तो हमारा वर लंबा तार बनने लगे गां यहांगी दो तार स्थे ने रहे दो को लुटेमष्ण करोंrama तर यहां आप चाहे तो इसमें रोज वाटर भी डाल सकते हैं, यहां मैंने चोथा चोटी चम्मच इलाइची पाउडर डाला है, डाल के और अच्छे से मिक्स कर देंगे, तब तक हम साटा बना के तयार करेंगे, प्रेंट्स आप चाहे तो यह साटा घी में भी फ्राई कर सकते हैं, आ किर मारा आहटा किटना सकत है, आप हम इससे लोइ तैयार कर लेंगे उप्रिट्रों को थोड़ा मोटा भी लेंगे, क में इसस तरह कम से कम आदा हिंची मोटा हमने साटा भी लिए और अब हम कोटोरी सांचे की मदत से, इस तरह से हम इने गोल गोल काट लेंगे, वा उड़िए इस Toie सो हम सारे इसमें से निकाल लेंगे और साइडों के आटेगोंफ फिरसे इखटा करके फिरसे बेल लेंगे देखे फरेंटे ही हमने साटे की पूरी बेल करके तयार किया है इसको अब हम अच्छे से इसमें इस तरह से दोनों साइड इस तरह से गुमाकर और दोनों साइड अच्छे से हम इसमें छेद कर देंगे ताकि यह अच्छे से अंदर तक सिखे और जब हम इने चाशनी में डाले तो इनमें चाशनी भी अंदर तक अच्छे से जाए इसके लिए हम इस तरह दोनों साइड ही देखिए दोनों साइड हम अच्छे से चिट करदेंगे शपमें और इसे एक प्लेट में राख लेंगे जैश की फ्लेम हमें रखाना के चाहिए ब्लाद लोज़वें चाहिए करेंगे इतल डैं़े दो हमने में इस तरह ऐक हमें 8 में जया और फ्लेम नहीं तरह बीड़ता में बहला है फ्राइब करेंगे फिर आमीने पलट की चेक करेंगे देखे फ्रेंड्स हमें साटे को जैसे हम बालू शाही एक दम लो फ्लेम पे धीरे-धीरे फ्राइब करते हैं अबस उसी तरह से हमें साटे को फ्राइब करना है यह तीन-चार मिनिट में यह सिर्फ उपर उठके आया है और इसमें किस तरह से लेयर दिखने लगी है अब हम इसे एक बार इस साइड से पलट देंगे और इसी तरह से हम दो तीन बार उलट पलट के अच्छे से हम इने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइब कर लेंगे ताकि यह अंदर तक अच्छे से शिक जाए इस तरह से यह गोल्डन ब्राउन हो गई है अच्छे से सिख गई है और आप यह भी देख पा रहे होंगे कि हमारी एक एक साटे में किस तरह से लेयर दिख रही है हमारे साटे फूल गए है अब हम इने एक पलेट में बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बागी के सारे साटे अच अग्याम को हमें लो ही रखना है और लो फ्लेम पे इस तरह से हम सारे तरह कर लेंगे पर नीचे कर देंगे ताकि अच्छे से चास्नी पी लें और हम इने कम से कम चार पांच मिनिट इसी तरह चार्शनी में रहने देंगे उसके बाद हम इने बाहर निकालेंगे यह देखे फ्रेंड्स पांच मिनिट हो गई और इनकी चार्शनी जमने लगी है अब हम एक-एक साटा बाहर निकालेंगे और इस प्लेट में हमने घी लगा करके तयार कर लिया है इस प्लेट में हम इने रखते जाएंगे इस तरह से अब आप चाहें तो इस पर सूखी हुई गुलाव की पंकुडियां पिस्ता डाल सकते हैं तोड़ी-थोड़ी ऊपर से चाशनी और डाल दे इस तरह से अगर चाशनी ऊपर से थोड़ी और डली कासा लो फ्लेम पर फिर से गरम कर लेंगे और बाकी के बचे हुए साटे हम इसमें डाल करके और इसी तरह से साटो पर छास्नी चड़ा करके और तैयार कर सब्सक्राइब हमारा साटा बन करके तयार हो गया है अगर आप जो बाते मैंने वीडियो में बताई है वो ध्यान रखते हुए आप साटा बनाते हैं तो आपका साटा बहुत ही अच्छा बनेगा तो फ्रेंड्स आप इस तरह से देख पारे न देखिए कितना एकदम शक्कर से भरा हुआ क्रिस्पी हमारा साटा बन करके और तयार हुआ है तो फ्रेंड्स आप इस तरह से मेरी वीडियो देखते हुए साटा बनाईए खाईए थैंक्यू फोर वाचिंग